हुआ गा.... हालो अव्रिवन आज की विडियो में हम डिसकस करने वाले पैराथारे ग्लेंट की क्म्प्लीट कॉंसथ्ट को सबसे पहले हैं घै क्या मिनिंग है फैराथारे ग्लेंट का ये एक्षळ में कहा होता है position क्या है इसकी हमारी body में, कितने hormone release करता है और वो hormone क्या क्या function करते हैं हमारी body में तो अगर आप parathyroid gland की concept को clear करना चाहते हैं फुल clear करना चाहते हैं तो यह video आपके लिए बहुत important है मेरा नाम तुशार, तुशार भार्दौज और यह आपका अपना favorite channel science world by तुशार सर चलिए start करते हैं आज की वीडियो को parathyroid gland के topic के साथ parathyroid gland को समझने से पहले हमें ये मालूम होना चाहिए कि भी gland actual में होते क्या है ठीक है, हाला कि endocrine gland किसे कहा जाता है और हमारी body में कितने endocrine glands होते हैं उनकी position क्या है ये हम last video में discuss कर चुके हैं अगर आपने उस video को नहीं देखा है तो आपको description box में उस video का link मिलेगा अगर आपको थोड़ा भी doubt है तो पहले आप उस topic को clear कीजिएगा चाहिए, चलिए आगे चलते हैं थोड़ा से intro लेते हैं gland का meaning क्या है, देखे, cells का cluster, cells का एक lump होता है जिसको हम gland कहते हैं, ठीक है cluster of cells that perform some specific function cluster of cells that perform some specific function उसको gland कहा जाता है लेकिन gland हमारी body में दो प्रकार की होते हैं ठीक, number first, exocrine gland and number second, endocrine gland exocrine gland उसे कहा जाता है जो enzyme release करते हैं और endocrine gland उसे कहा जाता है जो hormones release करते हैं चाहिए, तो हमारा जो आज की वीडियो का topic है parathorid gland यह एक endocrine gland है क्योंकि यह gland hormone release करता है इसलिए मैंने आपको कहा कि यह endocrine gland है तो याद रखिएगा endocrine gland उने कहा जाता है जो हमारी body में hormones release करते हैं अब हमारी body में कितने endocrine gland है यह आपको last video से पता चल जाएगा आज की वीडियो में हम parathorid gland को discuss करेंगे चलिए, अब आपको यह तो clear हो गया होगा अच्छे से clear होगा होगा कि वी gland किसे कहते हैं और कितने प्रकार के gland होते हैं उन में से एक gland है जिसका नाम है parathorid gland सबसे पहले हम इसकी position को discuss करेंगे parathorid gland present होता है हमारे neck region में लेकिन front side में नहीं आगे की तरफ तो thyroid gland होता है ध्यान से समझगेगा thyroid gland front part में होता है आगे की तरफ neck region में और thyroid gland के just back side में मतलब posterior part में present होता है parathorid gland clear? position clear होगी कहां पर present है? posterior part में किसके posterior part में? thyroid gland के back side मतलब posterior part में कुछ important lines है जो मैंने आपे note की हुए उसको समझते हैं parathorid gland lies on posterior side of thyroid gland जैसे मैंने आपको भी explain किया कि आगे की तरफ front side में क्या होता है neck region में? thyroid gland और उसके just back side में posterior part में present होता है parathorid gland it developed from endoderm of embryo देखिए embryo के बारे में आपने सुना हुआ है zygote से embryo बनता है zygote single cell structure होती है और zygote कैसे बनता है? egg और sperm के मिलने से ठीकि? zygote जब form हो जाता है जिसको हम single cell structure बोल रहे है उसमें जब division होते है कौनसे division? mitotic division होते है तो वहाँ embryo की formation होती है और जब embryo तयार हो जाता है तो embryo में starting में तीन layer देखी जाती है ectoderm, mesoderm और endoderm ठीकिए? याद रखिएगा ectoderm, mesoderm और endoderm यही तीन layer है जो हमारी body में organs को तयार करती है ठीकिए? चलिए, अब देखें आपर क्या लिखा हुआ था इन तीन में से endoderm तो endoderm वाली जो layer होती है वो बनाती है किसको? parathyroid gland को clear? अभी तक हमने देखे दो चीज़े discuss कर लिए है first, position second number पे इन तीनों में से कौन सी layer है जो produce कर रही है किसको? parathyroid gland को next ये जो gland होता है क्या produce करता है? parathyroid ठीक है? तो parathyroid gland एक endocrine gland है वो हमने starting में समझ लिया था अब ये parathyroid gland क्या produce करता है? ये produce करता है एक hormone जिसको बोलते है PTH short में आप इसको PTH ठीक है? इस तरह से भी दिखा सकते हैं बागे इसके full form क्या होती है? parathyroid तो parathyroid hormone एक ऐसा hormone है जो produce हो रहा है जो तयार हो रहा है जो release हो रहा है किस से release हो रहा है? parathyroid gland से और parathyroid gland से एक hormone release हुआ इसलिए हमने इसको बोला था शुरू में कि भाई ये एक example है एक gland है endocrine gland के list में जिसको place किया हुआ है exocrine नहीं बोलना है क्योंकि exocrine वो gland थे जो enzyme produce करते हैं clear हो गे बाद ध्यान लखेगा इसको next अब यहाँ पर देखे हमारी बोड़ी में ट्रांस्पोड का काम कोन करता है ब्लड करता है अब ब्लड में calcium कहां से आया अब बात यह कि ब्लड में calcium कहां से आया तो यह hormone जो पैरा थारीड ग्लेंट से release हो रहा है PTH यह नाम यहाँ पर नोट किया हमने पैरा थार्मन जिसको बोल रहा है तो पैरा थारीड ग्लेंट से पैरा थार्मन आता है और हमारी से calcium को release करवाएगा और कहां पहुचा देता है ब्लड में इसलिए आपर नाइन में देखे का लिखा है PTH mobilizes the release of calcium क्या release करा रहा है calcium को release कराता है into blood from bones लेकि blood में कहां से लाके डालेगा calcium को bones से calcium को निकलवाएगा और blood में डाल देगा ठीक है लेकिन ज़्यादा नहीं release होना चाहिए अगर ज़्यादा ये पैरा थार्मन release हो रहा है एक example मान के चलिए आप कि पैरा थारेड ग्लेंट से PTH hormone आ रहा है पैरा थार्मन हार्मन release होता है लेकिन अगर ये hormone hypersecretion हो जाता है मतलब ज़्यादा secret होने लगता है तो ऐसे में क्या सनुझ से आएगे bones से बहुत ज़्यादा एक excessive quantity में calcium release करवा देगा कहां पर blood में तो blood में calcium level बढ़ जाएगा और bones में calcium level down हो जाएगा और अगर ऐसा हुआ ठीक है अगर ऐसा हुआ तो हमारी bones soft पढ़ जाएगे clear अब आते हैं next point पर it increased calcium absorption from nephron अब देखे पहले nephron के बारे में थोड़ा clear कर लेते हैं हमारी जो kidney होती है कितनी kidney होती है दो होती है human body में kidney की unit किसको बोलता है nephron nephron में generally दो parts होते है nephron को अगर हम classify गड़ी flow chart की form में तो एक तो होता है malphagen body ठीक ही और एक होता है tubular part tubular part के अंदर भी कुछ section किये जाते है जैसे कि PCT होता है एक loop of panel होता है एक DCT होता है और last minute collecting duct होती है clear तो वो तो आखेर आपने पढ़ा होगा life process chapter के अंदर कि भी nephron के structure कैसे होती है क्या होती है तो ये क्या function perform कर रहा है it increase the calcium absorption from nephron nephron से nephron का basic function क्या होता है urine formation तो nephron के अंदर जो impurities जा रही है जो अशुद्या जा रही है जिसको हम urine बोल रहे है ठीक है जो हमारी body के लिए waste है तो वहाँ से ध्यान से देखे क्या लिखा है absorption from nephron तो nephron के अंदर जो material pass out हो रहा है जिसको हम waste consider कर चुके है हमारा brain क्या consider कर चुका उसको कि हमारी body के लिए सही नहीं है ठीक है जिसको हमने urine का नाम दिया और वो body से बाहर जा रहा है nephron के रास्ते से अब जब वो यहां से pass out होता है तो उसके अंदर अगर calcium है और हमारा brain यह decide करता है कि calcium तो अभी ज़रूरी था और यह waste में कैसे चला गए है तो उसको वहां से absorb कर लेगा clear तो it increase calcium absorption तो calcium के absorption को बढ़ावा देता है calcium के absorption को बढ़ावा देता है from nephron nephron से देखें हमारा brain तो पूरी कोशिश करके चलता है हमारी body सही है ठीक है balancing करके चलता है अगर by chance access form में है तो उसको बढ़ार निकालने की कोशिश करेगा और by chance कुछ कमी है या किसी वज़े से किसी भी reason से बायो में एक reason नहीं होता किसी चीश के लिए calcium चला गया है urine के रास्ते बढ़ार जा रहा था तो वहां से वापस भी खीचनी की कोशिश करेगा इसलिए आप ए-line में डाला गया है कि PTH PTH कौन? Parathormon जो कहां से release हो रहा है Parathire gland से तो यह क्या function कर रहा है? Second function फस्स तुमने पढ़ लिया है कि calcium को bone से निकालेगा blood में डाल रहा है लेकिन दूसरा function क्या रहा है nephron से calcium को absorb कर रहा है ठीक है? वहां से बाहर निकालेगा और vas recta वगर एक part होता है और जो nephron के उपर एक जाल सा पढ़ा रहता है उसके अंदर डाल देता है फिर वो body के अंदर absorb बजाएगा clear होगे बद तो दो function हमने अभी पढ़े कि अभी PTH क्या function कर रहा है हमारी body में जो अपने आप में बहुत important है next it's hyposecretion देखे है hyposecretion का मतलब क्या होता है अगर hormone कम release हो रहा है तो अलग स्थिति देखने को मिलेगी अगर hormone ज़्यादा release हो रहा है तो कुछ अलग समस्थे आपको मिलेगी ठीक है अब वो क्या क्या हो सकती है जब hyposecretion होता है किसका hyposecretion PTH मतलब पैराथ होर्मोन का जो पैराथ हारेट ग्लेंट से release हो आगा है तो hyposecretion अगर कम release होता है पैराथ होर्मोन तो इसकी वज़े से muscles की excitability बढ़ जाती है muscles की excitability increase हो जाती है साथ में sustained contraction of muscles of larynx, face, hand and feet पैरों की muscles हातों की जो muscles होती है larynx की जो muscles है face की जो muscles है उनकी बाद चल रही है कि वहाँ पर क्या हो जाएगा contraction हो जाएगा थोड़ा खिचाव बन जाएगा अब एक तो होता है stretching ठीक है एक होता है contraction तो relaxation वाली बात नहीं चल रही है उसके opposite contraction की बात चल रही है तो muscles थोड़ा सा contract हो जाती है थोड़ा खिचाव बन जाता है muscles में especially कौन से part में पैरों की बाले part में आपको देखने को मिलेगा हाथों में मिल सकता है फेस में मिल सकता है और लेरिंग्स लेरिंग्स में जो voice box होता है ठीक है तो ये hyposecretion की इस्थिती है तो hyposecretion में मैंने क्या समझा भी कि अगर PTH हर्मोन कम रिलीज होता है तो ऐसी इस्थिती में थोड़ा सा दिकत देखने को मिलेगी अब वो क्या क्या समस्या है कि मसल्स थोड़ा सा contraction phase में चली जाती है और relaxed नहीं हो पाती है लेकिन ये कब हुआ जब PTH हर्मोन कम रिलीज हुआ और PTH हर्मोन कहां से आया था पैरा thyroid gland से posterior वाले part मतलब neck वाले region में पीछे की तरह thyroid की जस्थ पीछे clear होगे बाद अब यहां एक और इस्थिती बन सकती है वही कम release हो रहा है तो ये वाली problem आ रही है लेकिन अगर ज़्यादा release होता है तब क्या होगा आपने एक नाम सुना होगा osteoporosis अब देखिए ये osteoporosis जो term है कैसे जुड़ी हुई है parathormon से इसको clear करते हैं अगर हमारे parathorate gland से जो parathormon release हो रहा है वो ज़्यादा release होने लगा तो ऐसे में हमारी bonds से calcium ज़्यादा निकालेगा और blood में डाल देगा तो blood में तो calcium level increase हो गया लेकिन bonds में calcium level down हो गया और अगर हमारी bonds में calcium level down होता है किस वेज़े से हुआ? parathormon की वेज़े से तो हमारी bonds जो होती है soft हो जाएगी बहुत जल्दी इमापे fracture देखने को मिलेगा short में ये भी कह सकते है demineralization हो सकता है demineralization मिनeralization का मतलब होता है तो हमारी bonds में calcium कम हो जाएगा क्योंकि bonds से calcium को निकलवा दिया गया किसके द्वारा? parathormon की वेज़े से क्योंकि parathormon थोड़ा ज़्यादा release हो रहा था इस वज़े से और वो कहां पर चला गया calcium? हमारे blood में आ गया लेकिन bond में तो कम हो गया न इसी वज़े से यहाँ पर bonds में bending या fracture होना bonds का soft पढ़ जाना clear? जिसको हम क्या बोल रहे है? कि एक term है demineralization और यह demineralization जब हो जाता है हमारी bonds में ठीक है? तो ऐसे में फिर वहाँ पर एक नाम highlight किया जाता है जिसको बोलते है osteoporosis तो I think आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि parathormon का function क्या होता है? कहां से release हो रहा है? ठीक है? कौन सी cell है? chief cells यहाँ पर बोला जाता है जो parathire gland की हैं जो क्या release करती है? parathormon को यह क्या function perform करता है? यह भी आपको clear हो चुका है अगर यह कम release हो रहा है तो क्या दिक्कत आ सकती है हमारी body में और अगर यह ज़्यादा release होता है ज़्यादा मतलब hyper secret होता है तो ऐसे में क्या problem आ सकती है? कैसे osteoporosis को PTH hormone मतलब parathormon से connect किया जाता है? यह चीज़ भी आपको clear हो गया है आपको अच्छे सुन में आ गया है कि परathormon का क्या function है क्या क्या उससे समस्या जुड़ी हुई है तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, maximum share कीजिए और अगर आपने हमारे चनल को भी तक subscribe नहीं किया इस तरह का content आप regular पाना चाहते हैं सब्सक्राइब करने के बाद bell icon को जरूर से प्रेस कीजिए तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं next वीडियो में एक और नए interesting topic के साथ वीडियो को starting से लाज तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद